नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप news four nation देख रहे हैं। bihar विधानसभा चुनाव में Tejashwi Yadav को मिली हार के बाद आज वो वक्त आ गया है जब पहली बार Nitish Kumar और Tejashwi Yadav आमने सामने होंगे। दरअसल bihar के राज्यपाल महामहिम फागू चौहान के आधिकारिक सरकारी निवास राजभवन के राजेंद्र मंडप में आज साढ़े चार बजे शाम में शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन हो रहा है, जिसमें शामिल होने के लिए गृह मंत्री अमित शाह के साथ साथ बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा समेत कुछ चुनिंदा वी वी I P मेहमान भी मौजूद होंगे, जबकि सरकार में शामिल हो रहे उन वो मंत्री भी शामिल होंगे जो कि आज नीतीश कैबिनेट के मंत्री के तौर पर शपथ लेने वाले हैं। इन तमाम चीज़ों के बीच में मंच पर Nitish Kumar होंगे और सामने Tejashwi Yadav, और आमने सामने होंगे ये दोनों दिग्गज। सबसे खास बात यह कि bihar विधानसभा चुनाव में महज जो है जो जादुई आंकड़ा है उससे बारह सीटें कम ला करके Tejashwi Yadav जो है विपक्ष में हैं और Nitish Kumar सत्ता में। Nitish Kumar को एन डी ए ने अपना नेता चुना है और Tejashwi Yadav को महागठबंधन ने। Tejashwi Yadav Nitish Kumar का शपथ ग्रहण समारोह देखेंगे। राजेंद्र मंडप में Nitish Kumar ऊपर, जहां पर राज्यपाल महामहिम फागू चौहान उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे, तो सामने Tejashwi Yadav इस पूरे कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। सबसे खास बात यह कि Tejashwi Yadav के साथ साथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा और कुछ चुनिंदा बड़े नेताओं को भी शपथ ग्रहण समारोह में बुलाया गया है। कोविड की वजह से कोई बड़ा आयोजन तो नहीं हो रहा है, बेहद सादगी से शपथ ग्रहण समारोह का पूरा कार्यक्रम चलेगा। Nitish Kumar सातवीं बार bihar के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ले रहे हैं, जबकि यह चौथी बार होगा जब बैक टू बैक चार चुनाव में एन डी ए या फिर महागठबंधन के नेता के तौर पर Nitish Kumar का शपथ ग्रहण समारोह है। आपको बता दें कि साल दो हज़ार पंद्रह में patna के ऐतिहासिक गांधी मैदान में Nitish Kumar ने शपथ लिया था और इस कार्यक्रम में लालू यादव के साथ साथ कांग्रेस के भी बड़े दिग्गज मंच पर मौजूद थे। सबसे बड़ी बात यह कि Nitish Kumar के साथ साथ उसी मंच पर Tejashwi Yadav, तेज प्रताप यादव, अब्दुल बारी सिद्दीकी जैसे बड़े चेहरे चेहरों ने शपथ लिया था और इस बार ये तमाम लोग शपथ ग्रहण समारोह को देखते नजर आएंगे। जाहिर तौर पर चुनाव में मिली हार के बाद Tejashwi Yadav Nitish Kumar के सामने पहली बार होंगे। देखना होगा कि दोनों के बीच में किस तरीके का जेस्चर नजर आता है, किस तरीके से लोग मिलते हैं, क्योंकि साल दो हज़ार पंद्रह में तो Nitish Kumar के बाद Tejashwi Yadav ने ही शपथ लिया था। तो आपको बता दें कि जब Nitish Kumar महागठबंधन की सरकार से अलग हुए तो फिर एन डी ए के साथ सरकार बनी, Nitish Kumar का फिर से शपथ ग्रहण हुआ, लेकिन उस कार्यक्रम में Tejashwi Yadav मौजूद नहीं थे। लेकिन इस बार खबर के मुताबिक Tejashwi Yadav शपथ ग्रहण समारोह में Nitish Kumar के सामने वाली जगह यानी कि नीचे वाले हिस्से पर बैठे नजर आएंगे। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए news4Nation. नमस्कार।